तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि एम्परर ने एलेक्स को खाने के लिए बुलाया गया था, जिसके बाद सभी खाने के लिए राजमहल के अंदर चले गए थे। तो अब आगे इस एपिसोड की शुरुआत भी वहीं से होता है, जहां पर सभी दावत का बड़े ही मजे से खाना खा रहे थे। तो वही दूसरी तरफ हम एलेक्स को देखते हैं, जिसके सामने बहुत ही स्वादिष्ट खाना था, जिसे देखकर वो काफी खुश हो जाता है। लेकिन जैसे ही वो खाने के एक टुकड़े को खाता है, उसे एहसास होता है कि इस खाने में बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी है और एलेक्स समझ जाता है कि यही मौका है कि वो ब्रेक थ्रू कर पाएगा। जिसके बाद एलेक्स खाना खाने के बाद वहीं पर ब्रेक थ्रू करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी वहां पर फिफ्थ प्रिंसेस आकर एलेक्स के ध्यान को तोड़ देता है और एलेक्स को कहता है कि अगर वो चाहे तो उसका डिसाइपल बनना चाहता है। लेकिन असल में एलेक्स उसके बात को सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, क्योंकि उसने यहाँ पर उसे डिस्टर्ब कर दिया था, जिसकी वजह से एलेक्स ब्रेक थ्रू नहीं कर पाया। अब ये देखकर वो प्रिंस काफी ज्यादा हैरान था, लेकिन तभी हैंतान उस प्रिंस के ऊपर गुस्सा होते हुए उसे बताता है कि अगर मास्टर को किसी भी तरह का डिसाइपल चुनना होता है तो सबसे पहले वो उसे पूछते हैं, और इसके अलावा चाहे तुम्हारा रिलीजन कोई भी हो या फिर तुम एम्परर के बेटे ही क्यों ना हो, वो किसी भी तरह से तुम्हें एक्सेप्ट नहीं करेंगे। अब हैंतान के बात को सुनकर वो प्रिंस नाराज होकर वहां से चला जाता है। तो वही दूसरी तरफ एलेक्स हैंतान की इस बात को उसे काफी चवा से दे रहा था, जिसके बाद एलेक्स किसी तरह से अपने गुस्से को शांत कराता है और दोबारा से ध्यान करने के बाद अपना ब्रेक थ्रू करना जारी रखा। अब इससे पहले कि एलेक्स दोबारा से ब्रेक थ्रू कर पाता, वहां पर वही दूसरा प्रिंस आ जाता है, जो कि जो कि एलेक्स को मेडिटेट से जगाकर उसे कहता है कि सीनियर प्लीज शांत हो जाइए, मेरे भाई ने जो किया उसके लिए माफी चाहता है। लेकिन असल में उसकी बातों को सुनकर एलेक्स को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो उसे भी डांट लगा देता है। अब एलेक्स को गुस्सा होता हुआ देखकर वो प्रिंस भी यानी वहां से चला जाता है। अब उसके जाते ही वहां पर हॉक आकर एलेक्स से कहता है कि मास्टर प्लीज शांत हो जाइए, उसके फादर के कई सारे प्रिंसेस है और उन सभी में से ये दोनों प्रिंसेस सच में बहुत ज्यादा यूजलेस है, ये किसी काम के नहीं, यहाँ तक कि ये लोग बहुत ज्यादा बुरे काम भी करते हैं। लेकिन इसी के साथ ही होंग अपने मास्टर को बताता है कि शायद ये दोनों ही उसका सपोर्ट चाहते हैं। लेकिन इस बात को सुनकर एलेक्स उसे बताता है कि ये तो नामुमकिन है, वो उनका सपोर्ट सपने में भी नहीं कर सकता। जिसके बाद वो उसे कहता है कि आज उसके फादर का हालत बहुत ज्यादा खराब है और ऐसा लग रहा है कि ये दोनों यहाँ पर एम्परर की कुर्सी को लेने के लिए आए हैं। लेकिन तभी अचानक होंग अपने मास्टर को बताता है कि वो किसी भी तरह से यहाँ का एम्परर नहीं बनना चाहता, वो पहले ही गिव अप करना चाहता है। लेकिन उसके बाद को सुनकर एलेक्स गुस्सा होते हुए कहता है कि नहीं, वो ऐसा नहीं कर सकता। इस पर होंग कहता है कि क्या मास्टर आपने फ्यूचर में कुछ देखा है? पर एलेक्स होंग को बताता है कि इन लोगों बहुत ही ज्यादा बुरे हैं और बुरे लोग कभी भी राज्य को संभाल नहीं सकते। तो वही दूसरी तरफ हम वही दूसरी तरफ हम उन्हीं दोनों प्रिंसेस को देख तो वही दूसरी तरफ हम उन्हीं दोनों प्रिंसेस को देखते हैं। तभी उनमें से एक प्रिंस अपने ब्रदर को कहता है कि ये मास्टर तो सच में ज्यादा काफी ज्यादा बुरा है और इसके अलावा वो जब से यहाँ पर आया है उन्हीं दोनों के ऊपर वो टारगेट बनाए हुए हैं। इस बात को सुनकर उसका दूसरा ब्रदर कहता है कि उसे चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, वो आखिरकार कभी न कभी इसका पर्दाफाश ही कर ही देगा, लेकिन उससे पहले वो अपने ब्रदर का टेस्ट लेना चाहता है। जिसके बाद रात हो जाता है और हम उन्हें दोनों प्रिंसेस को देखते हैं जो कि होंग के कमरे के बाहर खड़े। जिसके बाद होंग जल्दी से दरवाजा खोल देता है और उन दोनों से पूछता है कि आखिर वो दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हैं। इस पर उनमें से एक ब्रदर से बताता है कि उन्हें बिछड़े हुए काफी टाइम हो चुका है, इसलिए आज वो उसके साथ एम्परर वाले वाइन को पीना चाहते हैं। उनकी बातों को सुनकर होंग उन्हें बताता है कि आज डिनर में उन लोगों ने काफी अच्छा खासा इंजॉय किया, क्या वो काफी नहीं? लेकिन इस पर उसका दूसरा ब्रदर कहता है कि आखिर वो लोग ब्रदर्स हैं, यहाँ पर थोड़ा सा इंजॉय करने पर उन्हें कुछ भी नहीं होगा। जिसके बाद उनके दोनों के बातों को सुनकर होंग भी मान जाता है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि तीनों भाई मिलकर बड़े मजे से वाइन को पी रहे थे, लेकिन असल में उन दोनों का चाल तो यहाँ पर था कि वो लोग ना हो सके उतना वाइन सीधे होंग को पिलाकर उसे टल्ली करके उसके मुंह से असलियत पता करना चाहते थे। और असल में यहाँ पर होता भी ऐसा ही है, होंग काफी ज्यादा वाइन पीने की वजह से नशे में आ जाता है। जिसके बाद होंग उन दोनों को बताता है कि वो यहाँ पर प्रिंसेस बन जिसके बाद होंग उन दोनों को बताता है कि वो यहाँ पर प्रिंसेस बनकर बिल्कुल भी नहीं रहना चाहता, बल्कि वो आजाद होकर रहना चाहता है। इस पर उसका दूसरा ब्रदर कहता है कि वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं कह सकता, आखिरकार वो यहाँ का एक प्रिंसेस है। लेकिन उनकी बातों को सुनकर होंग उन्हें बताता है कि वो यहाँ पर इंसानों को राजा बिल्कुल भी नहीं बनना चाहता, बल्कि वो आजाद होकर कई और जगह पर घूमना चाहता है। जिसके बाद होंग एक मोती को बाहर निकाल कर उन दोनों से कहता है कि क्या उन दोनों को पता है कि आखिर ये क्या है? पर दोनों ही बताते हैं कि ये तो बस एक चमकता हुआ मोती है। लेकिन तभी होंग उन्हें बताता है कि ये मोती असल में उसके फादर ने उसे दिया था, एक तरह से वो यहाँ के राज्य को उसके हाथों में सौंपना चाहते हैं और ये मोती उसी का सबूत है। अब होंग के बातों को सुनकर वो दोनों काफी हैरान थे कि आखिर ये कैसे हो सकता है कि उसके फादर ने ये मोती सिर्फ उसके ही ब्रदर को दिया था। जिसके बाद होंग उन दोनों को बताता है कि वो यहाँ का राजा बिल्कुल भी नहीं बनना चाहता, इसलिए ये मोती को भी वो बिल्कुल भी नहीं रखना चाहता। जिसके बाद होंग उस मोती को सीधे टेबल के ऊपर रखकर जल्दी से वहाँ से चला जाता है। अब होंग के जाते ही दोनों ही भाई एक दूसरे के हाथ को पकड़कर उस मोती को पकड़ लेते हैं। तभी उसका तीसरा ब्रदर कहता है कि वो इस मोती को ऐसे बिल्कुल ही नहीं फेंक सकता, ये बहुत ज्यादा कीमत। के बाद होंग उस मोती को देने के बाद वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद होंग के जाने के बाद ये अब दोनों भाई एक दूसरे को बहुत ही हिंसा से देखने लग रहे थे। दोनों ही उस मोती को छोड़ने के लिए बिल्कुल ही राजी नहीं थे। तभी उसका तभी उसका फिफ्थ ब्रदर अपने दूसरे ब्रदर को कहता है कि क्या ये मोती वो उसे चुराना चाहता है, लेकिन असल में उसका ब्रदर भी यहाँ पर हार मानने के लिए रेडी नहीं था। वो उसे कहता है कि आज तो ये मोती उसे बिल्कुल भी नहीं देने वाला, भले ही उसको अपना जान ही क्यों ना देना पड़े। लेकिन इसी के साथ ही अब दोनों ही ब्रदर एक दूसरे के साथ उस मोती को लेने के लिए काफी ज्यादा झगड़ रहे थे। तभी उनमें से एक ब्रदर अपने ब्रदर को कहता है कि जब वो यहाँ पर थ्रोन को हासिल कर लेगा तब वो उसे अपने अंडर रखेगा, उसे बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन असल में उसका दूसरा ब्रदर भी कहाँ हार मानने के लिए रेडी था। जिसके बाद दोनों ही एक दूसरे के चापलूसी करने लग जाते हैं। जैसे कि दूसरा अपना ब्रदर को कहता है कि उसने बहुत सारे बुरे काम किए हैं, यहाँ के राज्य के कई सारे चीजों को उसने यहाँ पर इलीगल तरीके से चुराया। तो वही दूसरी तरफ उसका ब्रदर भी कहा हार मानने वाला था, वो भी उसे बताता है कि उसके कई सारे भाई बॉर्डर से अभी तक वापस नहीं आए हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि उन सभी के पीछे सिर्फ उसी का ही हाथ। के बाद देखते ही देखते उन दोनों के बीच ये झगड़ा काफी खतरनाक हो जाता है, यहाँ तक कि वो सभी एक दूसरे के ऊपर अटैक भी कर रहे थे। जिसके बाद वो लोग फाइट करते हुए बाहर आ जाते हैं, लेकिन असल में वो उस मोती को दोनों में से कोई भी छोड़ने के लिए रेडी नहीं था। जिसके बाद दोनों ही एक दूसरे के सपोर्टर्स को वहाँ पर बुला लेते हैं ताकि अब यहाँ पर फाइट हो सके। इसके बाद दोनों के सपोर्टर आपस में फाइट करने वाले थे, लेकिन तभी वहाँ पर एम्परर आ जाता है। अब एम्परर को देखकर दोनों ही प्रिंस काफी हैरान और काफी डर भी जाते हैं। अपने फादर को ठीक देखकर उनमें से एक प्रिंस पूछता है कि आखिर वो कैसे ठीक हो गए हैं। इस पर एम्परर उसे बताता है कि क्या इसका मतलब ये है कि उन्हीं दोनों ने उसे पॉइजन दिया था। जिसके बाद आयरन जनरल उन्हें बताता है कि असल में एम्परर यहाँ पर बीमार होने का नाटक कर रहे हैं। वो पता लगाना चाहते थे कि आखिर उन्हें पॉइजन देने के पीछे किसका हाथ है। इसके बाद दोनों ही प्रिंस वहीं पर नीचे गिर जाते हैं। जिसके बाद एम्परर उन्हें बताता है कि वो पहले से जानते थे कि तुम दोनों बहुत ज्यादा बुरे हो, इसलिए वो ज्यादा हैरान भी नहीं है। जिसके बाद एम्परर अपने दोनों बेटे को झील में डलवा देते हैं। फिर अगले सीन में हम एलेक्स और एम्परर को देखते हैं, जहाँ पर एम्परर एलेक्स से कह रहा था कि क्या वो यहाँ पर और कुछ दिन नहीं रुकना चाहते। बातों को सुनकर एलेक्स उन्हें बताता है कि नहीं, अगर वो यहाँ पर ज्यादा दिनों तक रुका तो ऐसा हो सकता है कि उसके डिसाइपल्स के माइंड को खराब असर हो जाए और वो लोग इन सब चीजों के आदी हो जाए। तभी एम्परर एलेक्स को कहता है कि ये तो अच्छा हुआ कि आज वो लोग यहाँ पर आए थे, नहीं तो इस बारे में कभी पता नहीं लगा सकते थे। उसके बाद को सुनकर एलेक्स उन्हें बताता है कि वैसे तो किसी भी तरह की फैमिली की मैटर में नहीं पड़ना चाहता, लेकिन जब यहाँ पर उसके डिसाइपल की फैमिली को हो तो वो पीछे कैसे रह सकते। इसके बाद एम्परर होंग से कहता है कि वह कुछ ही दिनों में काफी ज्यादा बड़ा हो चुका है, यहाँ तक कि उसमें समझदारी भी बहुत ही आ चुका है। इस बात को सुनकर होंग कहता है कि वो तो बस उसके मास्टर के साथ रहने की वजह से ऐसा हो पाया है। जिसके बाद एम्परर अपने बेटे से काफी खुश थे। इसी के साथ ही एम्परर होंग को बताता है कि ऐसा हो सकता है कि फ्यूचर में यहाँ का सारा का सारा चीज उसे ही संभालना पड़े। इतना कहने के बाद एम्परर वहां से जाने लग जाते हैं और इसी के साथ ही एपिसोड भी यहीं पर एंड हो जाता है।